दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में पिछले दो दिनों के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो बड़े ध्यान से देखना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज का पहला प्रश्न बना है, एवरी ईयर यानी कि प्रत्येक वर्ष earth hour day, earth hour day किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये जो बहुत इंपॉर्टेंट दिवस है इसको पहले मैं लिख देता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो अर्थ आवर डे है ये हर साल मार्च के आखिरी शनिवार को मनाया जाता है। तो एवरी ईयर मार्च के आखिरी शनिवार को ये दिवस मनाया जाता है। इस बार यानी कि 2021 में जो मार्च का आखिरी शनिवार है वो 27 तारीख को पड़ा है। तो हम लोग कह सकते हो कि 2021 में ये जो दिवस है ये 27 मार्च को मनाया गया है। लेकिन हर साल मार्च का जो आखिरी शनिवार है वो ज़रूरी नहीं कि 27 मार्च को पड़े। तो इस वजह से आपको याद रखना है कि मार्च के आखिरी शनिवार को ही ये दिवस मनाया जाता है, जिसको अर्थ आवर डे के नाम से हम लोग जानते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अर्थ आवर डे, ठीक है। आगे चलते हैं, इसमें कुछ और ज़रूरी चीज़ें हम लोग देखेंगे। इस बार यानी कि 2021 को ये दिवस 27 मार्च को मनाया गया है। वर्ष 2020 के लिए इस दिवस का जो सब्जेक्ट है वो एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका सब्जेक्ट हो जाएगा कि पृथ्वी को बचाने के लिए जलवायु परिवर्तन, इंग्लिश में याद रखेंगे climate change to save earth, ठीक है। तो पृथ्वी को बचाने के लिए जलवायु परिवर्तन या फिर climate change to save earth, ये इसका 2021 के लिए सब्जेक्ट हो जाएगा। साथ ही साथ में ये जो अर्थ आवर डे है ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ फाउंडेशन के द्वारा इस अभियान को आयोजित किया जाता है। इस दिन के, इस दिन के अवसर पर क्या करना पड़ता है, ऐसा माना जाता है इस दिन के अवसर पर लगभग साढ़े आठ बजे से साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक, इस दिन क्या होता है, साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक लगभग एक घंटे के लिए अपने घरों, फैक्ट्रियों या किसी भी इंस्टीट्यूट या कुछ भी आपके पास में संस्था है वहाँ पर एक घंटे के लिए लाइट बंद करके ऊर्जा को बचाने का संदेश पूरे विश्व भर में दिया जाता है। I hope आप इसको समझ गए होंगे। दोस्तों चूंकि इसको world wide fund W W F, W W F world wide fund के द्वारा इसको शुरू किया गया है, तो वर्ल्ड वाइड फंड के बारे में समझते हैं। इसका जो मुख्यालय है वो है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। इसकी जो स्थापना है ये 29 अप्रैल 1961 को करी गई थी मॉर्ग्स स्विट्जरलैंड में। इस समय इसके अध्यक्ष और जो सीईओ हैं उनका नाम है कार्टर रॉबर्ट्स, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, एग्जाम में बार-बार रिपीट हो जाता है, कार्टर रॉबर्ट्स इसका राइट आंसर हो जाएगा।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न बनेगा कि 50 लाख से अधिक आबादी वाले राज्यों में ट्यूबरकुलोसिस के मामलों को कम करने के लिए किस राज्य को भारत में पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो 50 लाख से अधिक आबादी वाले जो शहर हैं उनमें से हिमाचल प्रदेश पूरे भारत का सबसे अच्छा ऐसा शहर निकला है, ऐसा राज्य बना है जहां पर ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी के जो मामले होते हैं उसको कम करने में सबसे पहले स्थान पर यानी कि सबसे आगे रहा है हिमाचल प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे मनाया गया था, यानी कि विश्व क्षय रोग दिवस मनाया गया था, जो कि 24 मार्च को हर साल मनाया जाता है। इस बार जो हमारा एक यूनियन टेरिटरी है यानी कि लक्षद्वीप और एक जम्मू कश्मीर का एक ज़िला है जिसका नाम है जिला बड़गाम, ठीक है, तो इन दोनों ही जगहों को हाल ही में टीबी मुक्त घोषित किया गया है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर टीबी को समूल रूप से समाप्त कर दिया गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में एक पुरस्कार है जिसका नाम है द रथबोन फोलियो पुरस्कार 2021। The Rathbones the Rathbones Folio prize 2021 हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? तो इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A will be the right answer कि इस बार ये जो पुरस्कार है Carmen Maria Machado, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में कार्मेन मारिया मचाडो को द रथबोन्स फोलियो प्राइज 2021 प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पुरस्कार किसे दिया जाता है? ये पुरस्कार लोगों को उनके उपन्यास के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो महिला आपको दिख रही हैं इनको, इनका जो उपन्यास है जिसका नाम है in the dream house a memoir, in the dream house a memoir, इसके लिए इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में इसके जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं वो संजीव कुमार बनाए गए हैं। तो Sanjeev Kumar will be the right answer. हाल ही में संजीव कुमार को airport authority of India limited का नया अध्यक्ष बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में Stanford Stanford Dolman travel book of the year किसे प्रदान किया गया है? तो हाल ही में तरन खान, इंडिया की तरन खान को, इंडिया की तरन खान को उनका जो डिबट उपन्यास था उसमें उसके लिए उनको Stanford Dolman travel book of the year award से सम्मानित किया गया है। तो तरन खान इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर तरन खान का फोटो देख सकते हैं, जिनको हाल ही में उनके उपन्यास के लिए, उनके एक उपन्यास के लिए इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब हम लोग इसमें देखेंगे इनका कौन सा उपन्यास है जिसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो उनकी इस पुस्तक का नाम है shadow city a women walks Kabul. ठीक है, shadow city a women walks Kabul, इस उपन्यास के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। कौन सा अवार्ड दिया गया है? इनको जो अवार्ड दिया गया है उसका नाम है Stanford Dolman travel book of the year prize 2021 जो है इन्हें प्रदान किया गया है। उनका एक फ़ोटो देख सकते हैं और यहाँ पर इनका ये उपन्यास भी आपको दिख रहा होगा, shadow city a walk a women walks Kabul, Taran Khan को ये अवार्ड जो है दिया गया है। इनका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि किस राज्य ने शहरों में रहने वाले गरीब लोगों के लिए affordable rental housing and complexes योजना की शुरुआत करी है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हाल ही में उत्तर प्रदेश में affordable rental housing and complexes योजना की शुरुआत करी गई है, जिसमें कि ऐसे सस्ते कॉम्प्लेक्स बनाए जाएंगे जहां पर कम पैसे में जो शहरों में रहने वाले जो गरीब होते हैं वो वहां पर अपना घर बना सकते हैं, रहने के लिए वहां पर रेंट पर वो अपनी जगह को ले सकते हैं। तो ए आर एच सी ये जो योजना है इसको हाल ही में यूपी में लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आधिकारिक गीत ऑफिशियल सॉन्ग किसे घोषित किया गया है? तो एक बहुत ही फेमस गाने का एक छोटा सा लाइन है जिसका नाम है girl gang. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि गर्ल गैंग, गर्ल गैंग ये गाने की लाइन है जिसमें कि छोटा सा एक अंतरा आता है, उस लाइन को पर्टिकुलरली उसको एक स्लोगन यानी कि ऑफिशियल सॉन्ग बनाया गया है आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो आपको यहाँ पर लेडी दिख रही हैं ये वो सिंगर हैं जिन्होंने इस गीत को गाया है। यहाँ पर देखिए न्यूजीलैंड के जो गायक हैं जिनका नाम है जिन विगमोर, उनकी एक गाने का एक लाइन है गर्ल गैंग, तो एक ट्रैक है गर्ल गैंग, इसको ही 2022 में होने वाले आईसीसी महिला विश्व कप का ऑफिशियल सॉन्ग घोषित किया गया है।
दोस्तों, अगला प्रश्न होना है कि बांग्लादेश ने 26 मार्च 2021 को अपनी स्वतंत्रता इंडिपेंडेंस का और राष्ट्रीय दिवस के कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? तो अगर हम लोग इस बार 2021 के 26 मार्च की बात करें तो इसने अपनी इंडिपेंडेंस के 50 वर्ष पूरे कर लिए हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन से देश की बात हो रही है? यहाँ पर बांग्लादेश की बात हो रही है, जिसने 26 मार्च को अपनी इंडिपेंडेंस के 50 वर्ष पूरे कर लिए हैं। तो option number B will be the right answer. इसमें देखो लिखा है बांग्लादेश फिफ्टियथ इंडिपेंडेंस डे, ठीक है, पचासवां स्वतंत्रता दिवस। 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश को स्वतंत्र रूप से घोषित किया गया था। अगर हम लोग बांग्लादेश के अभी के बारे में बात करें तो यहाँ के पीएम का नाम है शेख हसीना। करेंसी यहाँ की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका और प्रेसिडेंट का नाम है अब्दुल हामिद। ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं दोस्तों, बहुत ही फेमस कंपनी है महिंद्रा। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी, जिसको एम एंड एम के नाम से जाना जाता है, M and M Mahindra and Mahindra company के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा doctor Anish Shah. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में डॉक्टर अनीस शाह को यहाँ पर आप देख सकते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी का नया मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ बनाया गया है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं डॉक्टर अनीस सिंह, जिनको महिंद्रा कंपनी का नया एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। डॉक्टर अनीस शाह का फोटो भी देख सकते हैं, जिनको इसका नया सीईओ बनाया गया है। अगला प्रश्न बनेगा कि वर्ल्ड थिएटर डे, विश्व रंगमंच दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर विश्व रंगमंच दिवस जो है ये 27 मार्च को मनाया जाता है। Option number C will be the right answer कि हर साल 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे, जिसको विश्व रंगमंच दिवस के नाम से जाना जाता है, ये 27 मार्च को हर साल मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने किस भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया है? तो आप में से सब, लगभग सभी लोगों ने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ फाइट को देखा होगा। तो ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ फाइट आती है उसके द्वारा ही द ग्रेट खली के नाम से जो हमारे एक प्लेयर हैं उनको ही डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं W W E hall of fame 2021 में यहाँ पर भारत के ये द ग्रेट खली को शामिल किया गया है, जिनका की फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये एक और फोटो आप देख सकते हैं, इनको इसमें शामिल कर लिया गया है।
साथ ही साथ में इसमें अगर 2021 में देखें तो दो और ऐसे प्लेयर हैं जिनमें से एक का नाम है अंडरटेकर, सभी लोग जानते हैं, दूसरे का नाम है केन। इसको भी आई इसकी तरफ से हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल करने की घोषणा करी गई है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि किस सिंगर को महाराष्ट्र सरकार के सर्वोच्च पुरस्कार जिसका नाम है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर Asha Bhosle. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में महाराष्ट्र सरकार की तरफ से दिए जाने वाला महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से आशा भोसले को सम्मानित किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आशा भोसले का फोटो और यहाँ पर देखो लिखा है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड और ये दिया गया है आशा भोसले, जो कि महाराष्ट्र भूषण अवार्ड महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दिए जाने वाला अवार्ड है, जो कि इनको प्रदान किया गया है। आगे चलते हैं, केंद्र सरकार ने जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं, जिनका नाम है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, जिनका नाम है के विजय राघवन, का जो कार्यकाल है उसको कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? तो आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि इनका जो कार्यकाल है उसको एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। तो option number D will be the right answer कि केंद्र सरकार ने जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं उनके कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन बनेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो आईपी इंडेक्स में, आईपी इंडेक्स 2021 में इंडिया का जो पोजीशन है वो है फोर्टियथ। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारत को इसमें चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, फोर्टियथ। भारत को इसमें चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो option number D will be the right answer. इसमें देखो लिखा है India ranks fortieth on international intellectual property index. Intellectual property index में इंडिया को चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। भारत को ये जो स्थान है ये तिरपन अर्थव्यवस्थाओं में से मिला है और इस बार ये जो सूच इंडेक्स है इसका नवा संस्करण इस बार जारी किया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। इस इंडेक्स को US chamber of commerce global innovation policy centre के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में रिलीज करी गई एक पुस्तक जिसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस के लेखक कौन हैं? तो ये जो पुस्तक है जिसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस, इसके लेखक का नाम है समीर सोनी। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। समीर सोनी के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। Option number B will be the right answer. Sameer Soni का फोटो देख सकते हैं जिन्होंने इस पुस्तक को लिखा है। आगे चलते हैं।
क्वेश्चन बनेगा कि किसने 25 मार्च 2021 को सातवें India economic conclave, seventh India economic conclave का उद्घाटन किया है? तो इस बार 25 मार्च को ये जो सातवां इंडिया इकोनॉमिक कॉन्क्लेव हुआ है, इसका उद्घाटन किया है शक्तिकांत दास ने। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शक्तिकांत दास के द्वारा इस कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया गया है, इंडिया इकोनॉमिक कॉन्क्लेव का। इस कॉन्क्लेव को टाइम्स नेटवर्क के द्वारा आयोजित किया गया है, जिसका उद्घाटन जो है आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि भारतीय खाद्य निगम यानी कि फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया के नए सीएमडी कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में आतिश चंद्र को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आतिश चंद्र को एफसीआई का नया जो प्रबंध निदेशक है, अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक, वो बना दिया गया है। तो आतिश चंद्र इसका राइट आंसर हो जाएगा। एफसीआई की स्थापना 24 जनवरी 1965 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है ये नई दिल्ली में स्थित है। हाल ही में U I D A I के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में सौरभ गर्ग को, सौरभ गर्ग को U I D A I का नया सीईओ बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सौरभ गर्ग का फोटो देख सकते हैं, जिनको हाल ही में U I D A I का नया अध्यक्ष बनाया गया है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है U I D A I, इसकी स्थापना 28 जनवरी 2009 को की गई थी। इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न बनेगा कि कॉर्नेट ग्लोबल एकेडमिक चैलेंज 6.0 किस आईआईटी ने जीत लिया है? तो ये जो Cornet Cornet global academic challenge 6.0 event है, इसको आईआईटी खड़गपुर ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि आईआईटी खड़गपुर ने इस प्रतियोगिता को जीत लिया है कोरनेट ग्लोबल इवेंट को। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। Thank you for watching this awesome video.